Good morning friends, welcome back to my new vlog. और बताइए कैसे हैं आप सब? I hope आप सब बहुत ही अच्छे से होंगे और हम सभी ठीक हैं। तो फ्रेंड, सुबह का टाइम है और लगभग साढ़े सात के आसपास का टाइम हो रहा है और यहाँ पर फ्रेश वगैरह होकर मैं आ गई थी किचन में और बस यहाँ पर मैं करने लगी हूँ खाने की तैयारी। और आज खाने में मैं बनाने वाली हूँ भिंडी की सब्ज़ी। हस्बैंड जो है ये भिंडी लेकर आए थे। वैसे भिंडी का सीज़न तो इस टाइम नहीं चल रहा है, बट पता नहीं उन्हें कहाँ मिल गई तो वो ले आए और वो भी आधा किलो लेकर आए हैं। आधा किलो तो वो बोल रहे हैं, मुझे तो और ज़्यादा ही लग रही है। और इस टाइम जो है काफ़ी कॉस्टली मिलती है भिंडी। बिना सीज़न की कोई भी सब्ज़ी होती है तो कॉस्टली ही होती है, बट वो पता नहीं क्यों लेकर आ गए। मैंने उनसे बोला भी था ये क्यों लेकर आए। चलिए अब आई है तो बनानी तो पड़ेगी। तो बस यहाँ पर ये भिंडी जो है मैंने कट कर ली है, पहले से ही धुल कर मैंने रखी हुई थी। और बस यहाँ पर साथ में प्याज, हरी मिर्च भी मैंने कट कर ली है और एक साइड मैंने रख दी है चाय बनने के लिए। चाय में लौंग, इलायची और अदरक क्रश करके मैंने डाल दिया है। और काफ़ी सारी भिंडी ना अब पकी हुई निकल गई, क्योंकि सीज़न की जो चीज़ें होती हैं ना उसकी तो बात ही अलग होती है। तो काफ़ी सारी पकी हुई थी तो वो मैंने डाली ही नहीं कि फिर जो है वो बीच में आती हैं कच्ची कच्ची तो बेकार लगती हैं। और यहाँ पर आ, मैंने ना आ, जो है कढ़ाई में ऑयल डाल दिया था। ऑयल जैसे गर्म हो गया, जीरा हींग डाल दी और उसके बाद प्याज और हरी मिर्च हल्की सी सौटी कर ली है और यहाँ पर मैंने भिंडी डाल दी है। और भिंडी को हम थोड़ा सा फ्राई करेंगे ऑयल में ही। यहाँ पर हींग मेरी ख़त्म हो गई थी तो वो डिब्बी मैंने पहले डाल दी कि फेंक दूँ, बट फिर मुझे लगा कि दूसरी जो हींग मैंने मंगाई है ना तो वो एल्यूमिनियम वाली डिब्बी है शायद, तो मैंने सोचा इसी में मैं इसको ट्रांसफ़र कर लूँगी। बस यहाँ पर भिंडी को मैंने अच्छे से फ्राई कर लिया। उसके बाद यहाँ पर सारे ड्राई मसाले मैंने ऐड कर दिए हैं और अच्छे से जो है इसको मिक्स कर दूँगी। और यहाँ पर क्या हुआ ना, सारे मसाले मैंने ऐड कर दिए बट नमक जो है मैं डालना भूल गई। पता नहीं ऐसा आज कैसे हो गया, वरना कभी ऐसा नहीं होता है। बट आज मेरे बिल्कुल दिमाग से ही निकल गया कि मैंने नमक नहीं डाला है। और मसाले सारे डालकर अच्छे से मिक्स कर कर सब्जी को मैंने यहाँ लो फ्लेम पर करके रख दिया है बन बनने के लिए। और थोड़े से उसमें पानी के छींटे लगा दिए थे जिससे कि मसाले हैं वो जले ना। और बस यहाँ पर सब्ज़ी बन रही थी, इतने में जो है जल्दी से मैंने आटा है वो लगा कर रख दिया है। और इतने तक मुझे याद ही नहीं था कि मैंने नमक नहीं डाला है। और भिंडी लगभग जो है पकी चुकी थी, क्योंकि भिंडी पकने में ज़्यादा टाइम नहीं लगता। तो मैंने यहाँ आटे में नमक डाला था ना, तो नमक की डिब्बी जब मैं रख रही थी तब मुझे याद आया नमक देखकर कि मैंने शायद भिंडी में नमक तो डाला ही नहीं है। बट फिर मुझे लगा पहले टेस्ट कर लेती हूँ, क्या पता मैंने डाल दिया हो। बट जब मैंने टेस्ट किया तो उसमें नमक था ही नहीं। वो तो अच्छा रहा मुझे याद आ गया, वरना बाबू जो है ऐसे ही टिफ़िन में ले जाती तो सच में बहुत बुरा लगता मुझे, क्योंकि हस्बैंड खाते और तब तक जो है वो तो घर पे ही रहते हैं, तो मैं ऊपर से एक बार को डाल भी देती, बट बाबू का टिफ़िन पूरा ख़राब हो जाता।
तो देखिए यहाँ पर सब्ज़ी हमारी बन के रेडी हो गई है और नमक भी काफ़ी अच्छे से मिक्स हो गया था। थोड़ा पहले याद आ गया और ना आता तो फिर तो आज की सब्ज़ी बेकार ही हो जाती। और अब यहाँ पर जो है मैं ले आई थी चाय हस्बैंड के लिए और अपने लिए, क्योंकि मेरे पास काफ़ी टाइम था तो सोचा चाय ही पी लेती हूँ बैठकर आराम से। तो साथ में दो बिस्किट ले आई थी और चाय ले आई थी। तो हस्बैंड को मैं वही बता रही थी कि आज तो सब्ज़ी में जो है मैं नमक डालना ही भूल गए। हस्बैंड बोले ठीक है तो तुम ही खा लेना उसको। तो मैंने बताया कि फिर मैंने जो है याद आ गया तो मैंने डाल दिया है। तो बस यहाँ पर चाय वगैरह सब हो गई थी। उसके बाद फिर जो है मैंने यहाँ पर रोटियाँ थी वो भी बनाकर रख दी क्योंकि काफ़ी सारा टाइम था और थोड़ा सा आटा बचा दिया था पराठों के लिए। अब फटाफट से मैंने पराठे भी बना दिए हैं बाबू के लिए भी और अभी के लिए भी। और बस यहाँ पर बाबू का जो टिफ़िन है वो भी मैंने पैक कर दिया है, साथ में जो बॉटल है वो भी मैंने भर दी है।
आ रहे आ रहे अभी। आज तो बड़ी अच्छी धूप खिल गई एकदम। हवा भी नहीं चल रही है ज़्यादा। अब इसको बेच दो कबाड़े में, कबाड़ा हो गई ये तो बिल्कुल। बाय। पैसे दिखाओ पैसे दिखाओ अपने। पैसे दिखाओ, हमें दिखा दो। लेंगे थोड़ी। और यू पैसे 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 पैसे। ये पैसे हैं। अच्छा।
अब जो है, अब मैं आ गई हूँ बाहर। ये मैंने कल कपड़े धुले थे तो वही जो है रखे हुए थे। तो जो कपड़े थे वो तो मैंने फैला लिए थे आँगन में, तो वो तो जो है ज़्यादा गीले नहीं हैं, सूखे से ही हैं, बस हल्का सा धूप दिखानी है। बट बेडशीट और जो टावल थी ना वो मशीन में ही डली थी, तो वो मैंने सब फैला दी हैं क्योंकि काफ़ी अच्छे से सुबह से ही धूप निकल आई थी। बस सारे कपड़े जो है डालकर मैं आ गई हूँ रूम में। तो बस जल्दी से ये जो बेड वगैरह है इसको समेट लेते हैं और फिर अपना जो झाड़ू पोंछा है वो लगाएंगे। तो सारा दिन ना ऐसे ही निकल जाता है, चुटके मुटके इतने सारे काम हो जाते हैं। ये जो काम होते हैं ना सुबह के, इनके अलावा भी बहुत से छोटे मोटे ऐसे काम हो जाते हैं कि सारा दिन यूं ही निकल जाता है, पता ही नहीं चलता है। और बिल्कुल भी जो है टाइम नहीं मिलता है रेस्ट करने का, क्योंकि ऐसा होता है ना कि अभी जाग रहा होता है तो मैं सो नहीं सकती हूँ, क्योंकि देखिए बच्चा जाग रहा है तो उसको देखने के लिए किसी न किसी को जागना ज़रूरी है, क्योंकि पता नहीं क्या ले ले क्या कर ले, तो उस टाइम मैं वैसे नहीं सो पाती हूँ। और जब अभी सो जाता है तो मुझे ये लगता है कि मैं अपना जो है वीडियो वगैरह का कोई काम कर लूँ, अगर वॉइस ओवर करने को है तो वो कर लूँ, क्योंकि वही जो है मेरे लिए बेस्ट टाइम होता है वॉइस ओवर करने के लिए। वरना फिर जो है सारा दिन अभी शरारत करता रहता है, टीवी वगैरह देखता है, तो फिर नहीं जो है हो पाती है।
बहुत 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 गोली।
Chinese. Tabok tabok. क्या को चाप चाप कर
तो यहाँ पर ना अभी बहुत ज़्यादा शरारत कर रहा था, पता नहीं किस तरह से बोल रहा था, तो वही उसके पापा भी साथ में लगे हुए थे, तो दोनों लोग चाइनीज़ में बात कर रहे थे, तो वही थोड़ा सा मैंने शूट कर लिया, काफ़ी हंसी आ रही थी। तो यही है, अभी जब सोया होता है तो मैं अपने ये सारे काम निपटा लेती हूँ। तो ऐसे ही सारा दिन जो है कामों में ही निकल जाता है, घर के काम, यूट्यूब के काम, सारा दिन कैसे निकल जाता है पता ही नहीं चलता, बिल्कुल भी टाइम नहीं मिलता है रेस्ट करने के लिए। और लगी भी इसीलिए रहती हूँ कि वैसे तो आप सभी को पता ही है कि व्यूज़ तो मेरे जो है ना के बराबर ही आ रहे हैं, थोड़े बहुत जो आते भी थे अब तो वो भी बंद हो गए हैं। बट ये है कि एक उम्मीद होती है ना कि हम मेहनत करते रहें तो किसी ना किसी दिन तो जो है हमारी जो मेहनत है वो रंग लाएगी। तो मैं भी बस इसी उम्मीद में ही लगी रहती हूँ, मेहनत करती रहती हूँ, ताकि मैं भी अपने परिवार के लिए कुछ कर सकूँ, बच्चों के लिए कुछ कर सकूँ, कुछ कमा सकूँ। तो सिर्फ यही रीज़न है, इसलिए आराम को परे करके मैं सारा दिन लगी ही रहती हूँ, बिल्कुल भी आराम के लिए टाइम नहीं मिलता है। आप सभी के कमेंट भी आते हैं कि दीदी आप आराम किया कीजिए, आराम किया कीजिए, तो ये सब जानकर मुझे बहुत अच्छा लगता है कि आप सभी को मेरी इतनी जो है फ़िक्र रहती है। बट वही है कि आराम तो जो है नसीब में है ही नहीं। तो देखिए यहाँ पर ना झाड़ू पोछा वगैरह किया, उसके बाद मैं नहा कर आ गई थी और फिर जो है हस्बैंड नहाकर ऑफिस चले गए, खाना वगैरह मेरा हो गया और अब मैं साढ़े बारह के करीब आपसे मिल रही थी। बर्तन मेरे रह गए थे तो बर्तन वगैरह सब मैंने धुल कर रखे, बाहर जो कपड़े थे वो सूख गए थे वो सब मैंने फ़ोल्ड करके रखे, अलमारी वाले अलमारी में लगा दिए हैं, बक्से वाले बक्से में लगा दिए हैं। और यहाँ पर जो है बच्चों के जो कैप थी उनके ये पॉम पॉम निकल गए थे, तो वो सारे फिर मैंने दोबारा से टक दिए हैं, क्योंकि एक टकती हूँ तो दूसरा निकल जाता है, तो मैंने आज सारे ही टक दिए। और मेरे स्वेटर का बटन था वो निकल गया था तो वो भी मैंने टक दिया है और बस यहाँ पर इस काम से भी फ्री हो गई हूँ। तो ऐसे ही छोटे मोटे काम जो है डेली निकल आते हैं, कभी कपड़े आयरन करने को हो जाते हैं, कभी घी तैयार हो जाता है, कभी इस तरह की छोटी मोटी चीज़ें, बहुत सारी चीज़ें ऐसी हो जाती हैं जो हम हाउसवाइफ़ के लिए जो है दिन भर के लिए तैयार हो जाती हैं, तो उन्हीं में सारा दिन ऐसे ही निकल जाता है। तो यहाँ पर साइड में अभी जो है खेल रहा था और अभी को आज मैंने नहीं नहलाया, कल उसको नहलाया था, बस उसका अपना उदम चल रहा था। और मैं अपना ये सारा काम करने के बाद मैं वेट कर रही थी लाइट का कि लाइट आ जाए तो कपड़े मैं आयरन कर लूँ। हस्बैंड के कुछ कपड़े हो गए थे आयरन को, बट लाइट काफ़ी देर की गई हुई है, वो नहीं आ रही थी, तो मेरे पास टाइम था तो सोचा मखाने रखे हुए हैं यही मैं फ्राई कर देती हूँ बच्चों के लिए। तो अभी जो है इतने में आ गया था तो थोड़े से मैंने छोड़ दिए थे वैसे ही, तो उसी में से मैंने अभी को दे दिए।
पहले अभी इस तरह के नहीं खाता था मसाले वाले, बट अब खा लेता है। तो हो जाएँगे तो उसको दे दूँगी। अभी सादा थोड़े से छोड़े थे मैंने, उसी में से दे दिए। और यहाँ पर इनमें मैंने डाला है घी। घी में फ्राई किए हैं और साथ में काला नमक, सादा नमक और आमचूर पाउडर और चाट मसाला और काली मिर्च का पाउडर हो तो काली मिर्च पाउडर। बहुत ही बढ़िया लगते हैं और एकदम इतने क्रंची हो जाते हैं ना कि बहुत ही टेस्टी लगते हैं। तो बस यहाँ पर बनकर रेडी हो गए हैं। मैंने एक टेस्ट भी कर लिया था, काफ़ी क्रंची हो गए थे और खाने में भी काफ़ी अच्छे लग रहे थे। एक बार मैंने मैगी के मसाले के साथ भी बनाए थे, बट वो मुझे इतने पसंद नहीं आए। ये मसाले वाले जो है ज़्यादा अच्छे लगते हैं और देखिए कितना एकदम क्रंची हो गए हैं। तो बस हल्का सा इनको जो है मैंने ठंडा होने दिया, क्योंकि गरम गरम भर देते तो जो है सौगी हो जाते हैं। तो ठंडा होने के बाद मैंने इनको कंटेनर में भर दिया है, बस लिड लगा कर रख देंगे और बच्चों को जब खाने होंगे तो खा लेंगे। इसी के साथ मेरे काम हो गए हैं, बस लाइट का वेट करते हैं, लाइट आ जाएगी तो कपड़े आयरन कर लें।